कि यूटूब का अपने यूटूब चैनल के सिया इटाली इस प्रिस लिस्ट में एक बार फिर से हर्दिक शौगत और अफिनंदन करता हूं मैं आसा करता हूं कि आप लुक्स्वस्त होंगे वैस ऐसा आप लोगों को मालूम है कि मेरे द्वारा आप लोगों को कंप्यूटर क कराया जा रहा है मेरे इस चैनल के सिया इटाली इस प्रिस लिस्ट पर आपको हर एक कूर्स काफी डीपली मिलता है जिसक्रम में मैं MS Office का पेकेज आपको लोगों को दे रहा हूं उसमें MS Word की क्लासेज आपको मिल रहे हैं जो मैरी लास्ट वीडियो थी उसमें मैंने आप ल यहाल देखेंगे से पर्भाग्राफ को कामप्लीट करेंगे कई मिनसप अगे को पास्ट करना चानल चैनल कर लें शेयर करने के लिए और friends के पास इसको सेर जरूर करें तो चलिए देखते हैं MS Word Home Menu का अगला टैप हम आ चुके हैं MS Word के विंडो पर आपने पिछली क्लास में क्लिप बोर टैब और फॉन टैब को पढ़ा आज हम देखते हैं paragraph टैब क्या होता है इनके बारे में हम deeply समझते हैं तो मैंने एक example में कुछ दे रखा हुआ है और सबसे पहले हम paragraph टैब में देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन है आपका bullets आसे हम bullets प्रोवाइड करते हैं जैसे आप देख पा रहे हैं हमने numbers के कुछ ऐसे content लिए हैं इसमें हमने numbers प्रोवाइड किया है अगर इनमें हम bullet प्रोवाइड करना चाहते हैं जैसे हमने hardware and software आप लोग जानते हैं अगर नहीं जानते हैं तो मेरे द्वारा आप लोगो computer basic course का एक complete playlist है जिसमें deeply हमने complete history basic पूरा complete किया हुआ है triple c का complete course है उसमें तो आप उसको step by step देख लेंगे तो आपको जो fundamentals of computer है वो आपको बहुत ही आसानी से clear हो जाएंगे तो जैसा कि मैंने hardware and software को select कर रखा है अभी आप देख पा रहे हैं इसमें numbers provided number one number two अगर इसमें हम bullet देना चाहते हैं तो यहां से हम कोई भी bullet assign कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं मारे पास कुछ bullets के symbols हैं यहां पर suggestions प्रवाइड कर रहा है जिस type का content है उस type के bullet आप यहां से ले सकते हैं यह दि हम बुलेट का एक लिस्ट लेवल लिस्ट है उसको हम change करना चाहते हैं लेवल वलेवल टु करके अगर हम करना चाहें अंडर heading डालना चाहते हैं या under content लिखना चाहते हैं तो हम यहां से इस 방 ऊसको सकते हैं heading के अंदर साव heidings जो होती है bullet के अंदर सब अगर हमें प्रवाइड करने है तो हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं कि इस तरह से हम यहां से बुलट directors को यूज़ करते हैं अगर हमें नए बुलेट define करना चाहते हैं, assign करना चाहते हैं, तो symbols में जा करके, जिस type का bullet हमें लेना, उस type का bullet हम चुन सकते हैं, इसी तरीके से picture और font को भी आप change कर सकते हैं, चलिए आगे दिखते हैं, नमबर्संहें जैसा कि आप देख पा रहें यहां पर नमबर्सय प्रोवाइट किया आप प्हले से यहां का za Elsa लेक्टेड वहां फीर नमब्र नंबर स्दश्चयोटपिन ने मशीरे रिखा यहां से एक नमबर फ़ॉर्मेट के सब प्रोमद में करना चाहता है इस अ gaming तक ही आएगा इसके आगे भी आप जितने भी देते जाएंगे उस तरह से यह आता जाएगा जैसे मैं आपको सेलेक करके दिखाता हूं यह दिखिए वन टो त्री इसमें थ्री नंबर्स में प्रवाइड किये हैं तो इस तरह से आप देखेंगों यहां पर होना चाहते हैं अगर भी आट नंबर्स कुषाट है जानजर और यहां पर हम चेंनीस करेंगे तो इसके युंज जाएगा जाएगा करना चाहते हैं और उसके बाद अगर हम डिमोशन करना चाहते हैं तो जितने स्टेप से भी मोमेंट कर सकते हैं यहां से in द्रमोशन होती है आपके जाव में अगर आप का यह चार अगर बढ़ जाता है दो उसे प्रोशन कहते हैं और एक अगर आपका डिक्रीस हो गया अगर आप नीचे आगये आप डेमोट कर दिये गिए एक पद नीचे आप आ गए तो उससे अज्याकर कहते हैं चेंज लिस्ट लेवल्स पर जा करके डारेक्ट हम उसका लेवल चेंज कर सकते हैं यहां से भी हम नंबर फॉर्मेट को हम डिफाइन कर सकते हैं और यहां से नंबर की वेल्व विसेट कर सकते हैं अगला हम देखते हैं आप देख पा रहे हैं यहां पर है मल्टी लेवल लिस् तो इस तरह से हम देखिए heading या article करके हम इसमें सकते हैं जो selection हमारा रहेगा व्ह article वन में आ गया इस तरह से अगर हम देना चाहते हैं तो उसको मोट करते जाएंगे तो इसाल Ар अगर हम इसको भी Send form岛 में कर लेते हैं यहां से सेलेक्ट करके और यहां से हम जा करके इसको सेलेक्ट कर लेते हैं इसे स्टाइल में तो जस्त यह सेक्शन में चुकि आर्टिकल वन के अंतरगत यह सका सेक्शन वन है हम यहां से इसको डिमोट और प्रमोट कर सकते हैं जिसे आप डिक्रीज एन इंक्रीज भी कह सकते हैं तो अंडू से जितने भी steps आपने apply कर रखे हैं उसके द्वारा अंडू के द्वारा हम उसको back में जा सकते हैं तिके ना फिर आगे हम देखते हैं यह आपने देखे लिया decrease indent and increase indent आप देख पाएंगे कि सॉट्स भी हम कर सकते हैं सॉट्स जैसे एसे डिशेंट फॉर्मेट होता है हलाक हमने यह तीनी कंटेंट यहां पर दिये हैं 123 करके तो यह भी एल्फा विटकल हम करना चाहते हैं तो यहां से ए टू जेड और जेड टू ए कर सकते हैं पैराग्राफ को सेलेक्ट करें चुकि एंटर करके लिखा गया है तो अलग-अलग उसे मानेंगे ओके करेंगे तो देखिए आप आपका एटू जेट एल्फा विटकल हो गया फिर इंपूट पहले पहले इंपूट फिर आउडपूट हैं प्रसेसिंग डिवाइस तो इस तरह से अगर हमने लिस्टिंग कर रखी है और उसको हम सॉट करना चाहते हैं ऐसे इंडिशेंट फॉर्मेट में करना चाहते हैं तो हम इसको कर सकते हैं अगर इसी को हमें डिशेंट फॉर्मेट में करना है तो यहां पर हम डिशेंट फॉर्मेट कर सकते हैं चीज और हम आपको बता दें यहा आप मालूम हो जो वर्ड विंडोँ में यूस कर रहा है वर्ड प्रसेसिंग विंडोँ में जितनी बार हम एंटर प्रेस करते हैं वो पैराग्राफ चेंज विगाता है आप देखेंगे इतने पैराग्राफ हो चुक्क है चुक्षे करके नंबर लिखे गया है यह अलग- वह मार्क सो कर रहा है जहां पर हमने स्पेस दे रखा है वह सब डॉटेट फॉर्मेट में सो कर रहा है जैसे आगे हम आपको बताएंगे वर्ड काउंटर होता जहां से हम अपने वर्ड को काउंट कर सकते हैं जिसमें बिद स्पेस और बिद आउट स्पेस उस तरह से आप लिख रहे हैं उस content को हम align करना चाहते हैं रूलर के according अपने page में set करना चाहते हैं left align करना जैसे default तरीके से left align है left position जो होता उसे justify भी कहते है default location अगर हम center करेंगे तो आपका content है selected content आपका center में चला जाएगा जितने भी आप align के options यूज़ करते हैं आप देखें सबके साथ उसका shortcut है, left align का shortcut control प्लस L है, center align का shortcut control प्लस E है और right align का shortcut control प्लस R है, तो इस तरह से हम left right center कर सकते हैं, अगर हम directly right में गये हैं और हमें default format में जाना है तो control प्लस J कर देंगे हम तो या फिर justify पर click कर देंगे तो default location में आ जाएगा, इसी तरीके से अगर हम spacing provide करना चाहते हैं, चुकि पहले से ही काफी space दे रखका है इसमें, because यहां पर आप line spacing provide कर सकते हैं, line gap को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप यहां से directly बढ़ा सकते हैं, line spacing के option में जाकर के आप यहां से line को आप और ज्यादा कर सकते हैं, इसमें complete spacing का option है, line and face break के लिए यहां से हम करते हैं, इंडेंट्स और spacing के लिए हम यहां करते हैं, alignment के setting, left, center, right, justify हम यहां से कर सकते हैं, जो चीजे मैंने आपको बताया भी, indentation provide कर सकते हैं, इसको देखें, आप आप सो कर रहा है preview में, ऐसे moment हम कर सकते हैं, यहां से जितना हम indentation, indent के format में आप set कर सकते हैं, indent अगर आपको नमालू हो, तो हम बता दें, यहां पर जो indicator, so कर रहा है, जो कि ruler indent का जाता है, left indent है, and right indent है, तो यहां से हम check कर सकते हैं, और space यहां से हम provide कर सकते हैं, तो इस तरह से हम यहां पर अगर आते हैं, और zero कर देते हैं, तो default वो 0 पे setup हो जाता है, आपका indentation का, अगर हम यहां आते हैं, तो यहां से हम first line को अलग तरीके से set कर सकते हैं, first line की setting आप अलग कर सकते हैं, और जितना भी space हम first line में देना चाहते हैं, first line का space हम provide कर सकते हैं, और spacing हम यहां से दे सकते हैं, जैसे paragraph के पहले का space, उसकी बाद का space, line spacing यह सब के सकते हैं, समें हम टैप की से शेय्ट भी कर सकते हैं, एक जो करके मेel मेद करके हैं, आप हर एक ऐप्षंट को डिपली directly remove कर सकते करने को मुहां up जicket कर सकते हैं बट हम यहांसे directly remove कर सकते हैं इस थरा से स्यद़ आप लोगों को च्छे से समझ में आ रहा होगा next option आपका दिखे जहां selection ले रखे हैं और उसमें हमें setting प्रवाइड करना तो हम कोई भी study यहां से दे सकते हैं कोई भी सेडिंग जो भी कलर हमें पसंद हो उस तरह की कलर की सेडिंग हम यहां से प्रवाइड कर सकते हैं अगर हम केवल हीडिंग में सेडिंग प्रवाइड करना चाहते हैं तो हम सेलेक्शन केवल हीडिंग का करें और हीडिंग को सेड हम यहां से दे सकते हैं वो भी सेड फॉर्मेट हमने ले लिया और उस हेडिंग को हम सेड में डाल सकते हैं अगर हम हाडवेर को भी यहां से करना चाहते हैं तो जो भी हम सेड में देना चाहते हैं जिसमें भी सेडिंग हम प्रवाइड करना चाहते हैं वो सेड हम यहां से दे सकते हैं इस तरह से अब यहां पर यासगा बॉडर करना चाहते हैं अगर और हम सब्सक्राइद के साथ बॉर्डण दिखा दिन रखा ऑ यहां पर हम बॉर्डट अजफ़ाइद करना चाते हैं घेल अब का रेक्टेंगिलर बॉर्डर यहां से कर सकते हैं सारे बॉर्डर को यहां से दे सकते हैं आउटसाइडर बॉर्डर यहां से प्रवाइड कर सकते हैं अगर हमने टेबल पॉर्मेट में दे रखा है तो इंसाइड बॉर्डर हम यहां से दे सकते हैं इस तरह से आप यह एक ऑप्शन को यूज कर सकते हैं अग यहां से हम row column को insert कर सकते हैं इसके लिए हम एक अलग वीडियो लाएंगे जिसमें आपको completely इन options को हम बताएंगे जिसमें design का होगा layout का होगा तो हम यहां से अभी गत्स इतना समझते हैं कि हम draw table के माध्यम से table को draw कर सकते हैं हम back में आ जाते हैं और यहां से हम देखेंगे कि इस table को हम हत्राना चाते हैं तो हम अटा भी सकते हैं यहां grid lines देना चाते हैं अगर उस तरह का आपको format है तो आप grid lines और भी provide कर सकते हैं तो यह आपका complete effect है आपके table का effect आ जाता है design से तो मैंने अभी आपको बताए कि इन सब क के बारे में मैं एक अलग वीडियो लेकर के आऊंगा और इसमें मैं आपको completely बताऊंगा वीडियो में अगर मैं सारी चीज़ें बताऊंगा तो काफी lengthy हो जाएगा तो यहां से हम जाते हैं erase करना चाहें तो यहां से इस तरह से इसको select करके इरेज भी कर सकते हैं अपने table के content को भी और table को भी बट हम अभी content रखना है तो हम वैक करके आ जाते हैं इस तरह से हम setting वगएरा border वगएरा डाल सकते हैं और यहां से border setting एक साथ में देना चाहते हैं तो हम border को select करें विकॉज हम यहां क्या करेंगे पहले हम content को select कर लेंगे और उसके साथ border setting एक साथ हम लगाना चाहते हैं तो हम border setting पर चले जाएंगे और यहां से box को चुन लेंगे और इस तरह से box आ जाएगा आधान देना है तो हम यहां से से इडिंग बी प्रोवाइट कर देंगे कोई बी Color हम यहां से चुन लेंगे उस color में मेरी setting जो हमने selection ले रखा है जो criteria चुना हुआ है उसको यहां से दे सकते हैं color का style पैटन वगरा डालना चाहते हैं तो आप यहां से डाल सकते हैं को यह अल आपके content का length होता है उस पूरे में setting complete होकर के आता है तो इस तरह से आपने देखा कि हमने border provide किया और उसमें setting भी दे दिया हम इसको undo करके हम खदम भी कर सकते हैं मतलब इसको back में जा सकते हैं last style में हम पहुंच सकते हैं यहां से direct style हमें में देना है तो हम क्या करते है content को थोड़ा सा select कर लेते हैं फिर हम इस style को देखते हैं जैसे नॉर्मल font करना कि नॉर्मल फॉन्ट हो जागा आप देख पा रहे हैं यह आपका नॉर्मल फॉन्ट में convert हो जाए इस तरह से हम एक style को यहां से प्रवाइड कर सकते हैं इसको हम हेडिंग में डालना चाहते हैं तो हेडिंग वन कापी उसका height ज्यादा होता है वह ज्यादा होता है उ style और अगर हमें style को define करना है और सारे formats को देखना है तो हम यहां से directly उसको change कर सकते हैं यहां से एक नई style को create करना चाहें तो नई style डाल करके name करके यहां से की पूरी फॉर्मेटिंग को क्लेयर भी कर सकते हैं यहां से और यहां यहां पर बताया यहां पर मैंने एक लाइन प्रेसिंग अप्शन लिया था तो जब कभी भी आप कोई भी टैप को पड़ते हैं और उसके राइट बॉटम कार्नर पर आप यह तो मतलब वो चीजें आपको डायलाग में मिलेंगी जो सारी चीजें आपने अलग-अलग से किया होगा और डायलाग में आपको कंप्रीटली मिल जाता है जो का हमने यहां पर क्लिक करके ओपन किया तो यह आप जरूर चेकल दिया करें अगला अगला अप्शन देखते हैं आपके सामने देखें फाइंड को बॉक्स आते हैं जो सेलेक्शन यहां पर दिया गया है कि टोटल सेलेक्शन दे रखा और सेम मैटर हमारे पास होर उता तो यह मैच कर लेता बाट यहां मैच प्रवाइट कर रहा है हम इसको आपको एक अलग तरीके से बताते हैं जैसे यह यहां पर हाडवेर है मैं हाडवेर को सेलेक्शन कर रखा है और हम चलेगे फाइंड में यहां पॉइंट पर क्लिक करते हैं और फाइंड पर चले जाते हैं तो हमारे सामने फाइंड का वॉक्स आता है दिखें हाडवेर है नेक्स यह दिखें यहां से मैंने इस लेक्शन ड आगे हम देखते हैं फिर जैसे हमने हार्डवेर का सेलक्षन ले रखाता है और वो find में show कर गाता है आप देखें यहां पर एक option है advanced find advanced find में हम यहां पर find option लिखेंगे और यहां से हम find next करेंगे और इस तरह से आपको find next करके वो सो करना स्टार्ट करेंगा करते जाएंगे और यह सर्च कंप्लीट कर चुका फिर हम मेट्ट करेंगे तो इस तरह से सब्सक्राइब यही से हम रिप्लेश कर सकते इसमें एक ऑप्शन के आप मोर इसमें केस के करके आपको find next करना है मैं इसको थोड़ा से डायलक साइड कर देता हूं और फिर मैं find next करूंगा तो यह बताएगा कि यह आपको नहीं कर पा रहा है कि आपके पास हाडवेर नहीं है इस केस में तो उसने कंप्लीट कर दिया इस तरह से एक-एक option को हम यहां से चेक कर सकते हैं तो फिर आप एक-एक करके देख लीजिएगा सब बहुत ही सिंपल है हो जाएगा असानी से बैकर के आते हैं इसी में एक-एक ला option आप देखेंगे तो यहां पर गोटू है जो की डायलाग में था बैट में डारेक्ट यहां से ला रहा हूं अगर हम पेज में हैं section अगर हमने डिवाइट कर रखा जैसे थोड़ी दिर पहले आपने देखा होग दोगा article one, section one हमने दे रखा था तो इस तरह से हम जा सकते हैं अभी हमारे पास कई सारी lines हैं तो हम line पर क्लिक करके और यहां पर हम देना चाते हैं कि हम पंद्रवी line पर जाना चाते हैं तो यह जस्ट हम आपर go-to कर देगा इस तरह से आप जहाना चाहेंगे आपका cursor वहाए पहुंच जाएगे देखिए पंद्रवी लाइन है इस तरह से हम यहां पर जा सकते हैं गोटू के बहुत सारे एफेक्ट हैं कई सारे काम हम इसके माध्यम से कर सकते हैं मिन्स यहां से जितनी चीजें हैं जितने भी ऑप्शन से कोई अब्जेक्ट है कोई एडिंग है उसको हम नहीं हम यहां से डारेक्ट चे चेक कर सकते हैं अगर हम हेडिंग वन करके हलोल किसी हो मने दिया आ और हम गोटू करें तो हेडिंग वन पर पहुंच जाएं हैं तो इस तरह सेuff जम करके जाना चाहते हैं हम जा सकते हैं replace आप देखेंगे यहाँ पर click करके हम देखते हैं रीप्लेश option है जैसे हमने normally hard wear है कैसे किस तरह से हमने एक title case में हमने इसको लिखा हुआ है find next करते हैं तो find करके दे रहा है हम hardware की जगा पर change करना चाहते हैं हम यहां पर कर देना चाहते हैं software कर दिया हमने और अगर हम यहां पर software पर हैं जिसे selection लिया hardware का अगर यहां से replace करेंगे तो software हो जाएगा अगर हम replace आप यहां भी वो सारी conditions अपनाई होती है मैच केस करना है एक ही वर्ड को आपको सर्च करना है जिस तरह से आप करना चाहें उस तरह से आप इसको कर सकते हैं replace करेंगे तो जहां-जहां hardware होगा सब software में कर्मोंट होगा दो इसने प्रवाइड कर दिये हैं जो कि उसने लिख करके दे दिया आपको तो इस तरह से हमने चुकि हमने एडिंग का अस्लीक्षिव शयलुक्त आपको से इसने चैंज करके दे दिया अंदो कर लेते हैं हम उसी फॉर्मेट में टाले तर cotton अपचेंगे सलेक्ट तो सलेक्ट के लिए सलेक्ट वो करेंगे त्ट्टहल आपके जितने भी जितने भी content आपके page पर लिखे गए होंगे सारे select हो जाएंगे अगला option है अगला option हम देखेंगे यहां से select objects है अगर कोई भी object बना रखाया हमने जैसे हम insert पर जाएंगे और कुछ object ले लेंगे हम एक दो अबजेक्ट ले लेते हैं से एक बना लिया हमने एक औबजेक्ट और अगर हम फिर से जाते हैं एडिटिंग और यहां से select object पर चले जाएंगे option है select objects तो हम एक साथ जैसे एक राइटिरिया देते हैं और इसको इसके अंडर में कर देंगे तो जस्ट दोनों ही object आपके मतलब एक से ज्यादा जितने भी objects होंगे एक साथ हम select कर सकते हैं जैसे टेक्स को total select करना है जैसे select टाल कर दिया तो object और सारी चीज़े सेलेक्ट हो जाएंगी अगर हमें only object को select करना है तो हम object के लिए क्या करेंगे हैं से select object का इस्तमाल करेंगे और object को select करके दिखा दिया है यहां हमने करना है select all text within similar अगर एक ही formatting के text है तेक्स जैस्ट होग भी कर सकते हम selection panel ले ले और यहीं से हम directly जो जो matters हमारे जिस तरह से लिए गये है जो भी selection हम देंगे उस type के selection हो करके आ जाएंगे यहां से आप देखेंगे जो भी objects है उन्हें आप लोग कर सकते हैं यहां से दिखिया आई का format है इस प्लिक कर देंगे हाइड हो जाएगा एक साथ स्वाइड करना चाहते हैं यहां से हाइड और यहां से तो यह आप लोग का editing का complete tab हो गया तो इस तरह से home menu के जो complete tabs हैं उनके बारे में मैंने total आप लोग को बताया वी problem ह होती है इसको समझने में तो आप वीडियो को repeat करके आप देख लेंगे यह उससे भी आपकी problem solve नहीं होती है कोई क्वेरी आपकी तो comment के मातन से हमें आप जरूर बताएं तो आज के लिए बस इतना मिलते हैं next day नए वीडियो के साथ यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप उसे like करें अपने friends के पास share करें free classes को प्राप्त करने के लिए तथा चैनल पर यह दिया आप नए है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें because इस चैनल पर complete informative वीडियो ही प्रवाइट की जाती है और यहां से जो भी आपको knowledge